Hello friends, welcome to my channel जिसका नाम है honest review by sameer। आज मैं जो वीडियो आपके लिए लाया हूँ वो है ये इंस्टेंट geyser. इससे रिलेटेड पहले भी कई सारे वीडियो मैं आपको दे चुका हूँ और यूट्यूब पे, अपने चैनल पे। तो इस ये जो geyser है, आज इसका जो रिव्यू है वो ये है कि ये जो geyser है इलेक्ट्रिसिटी कितनी consume karta है, कितने वाटेज का होता है और कितना पानी कितनी देर में देता है। तो आज हम ये जानेंगे इस वीडियो में। उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो आप तक पहुँच सकें। तो शुरू करते हैं वीडियो। देखिए, ये एक instant geyser है, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, आपके घर पर भी होगा, ये बाथरूम में और किचन में यूज़ होता है मोस्टली। दूसरी चीज़ ये है कि आ, सबसे पहले चीज़ बात करते हैं कि इसका जो कंजप्शन है वो सबसे ज़्यादा किस लोड, आ, किस उस पे, स्पेयर पार्ट पे रहता है। कि देखिए, ये जो एलिमेंट है इस geyser में, ये जो geyser है instant geyser है, एक लीटर कैपेसिटी में जो आता है, इस geyser में जो कंजप्शन लेता है इसमें सिर्फ एक यही पार्ट है जो कि कंजप्शन लेता है। ये तीन हज़ार वोल्टेज में आता है। ये जो एलिमेंट है इसको कॉइल भी कहते हैं, ये तीन हज़ार वोल्टेज में रहता है, मतलब तीन किलो वाट में रहता है। और इस geyser के अंदर एक यही मेन पार्ट है जो कि इसमें तीन हज़ार वोल्टेज का लगा है। और कोई भी आप ये इंडिकेटर देख रहे हो, इसमें कोई वोल्टेज नहीं है, बहुत ही मामूली वोल्टेज है, एक दो वाट का रहता है वोल्टेज। बाकी यही है मेन जो तीन हज़ार वोल्टेज लेता है। तो दूसरी चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि तीन हज़ार वोल्ट ये जो आ, इसका कैपेसिटी है वोल्टेज का तीन हज़ार वोल्ट है, लेकिन ये पूरी तरह से तीन हज़ार वोल्टेज नहीं लेता है। सबसे पहला आपको मैं बता दूं, ये जो वोल्टेज आता है जब आप रनिंग में आप जैसे गर्म पानी ले रहे हो, कंटिन्यू ले रहे हो, तो ये पूरा तीन हज़ार वोल्टेज नहीं लेता है। मैं आपको बता दूं ये अठारह सौ से उन्नीस सौ वाट लेता है, मतलब पूरा दो किलो वाट भी रनिंग में नहीं लेता है। जब आप इसको फर्स्ट टाइम ऑन करते हैं, पानी चलाया आपने, फर्स्ट टाइम बटन दबाया, तो तीन किलो वाट ये जब लेता है। बाकी आ, उसके बाद ये पूरा तीन किलो वाट पे नहीं चलता, इसका कंजप्शन ऑलरेडी कम हो जाता है पानी के साथ में रनिंग में। तो वोल्टेज की तो बात ये हो गई कि आपका वोल्टेज जो है पूरा तरह से तीन किलो वाट नहीं लेता ये। दूसरी चीज़ ये आती है कि आ, ये जो पानी है कितनी देर में कितना पानी गर्म कर देता है, तो वो डिपेंड करता है कि सर आप जो है कितना पानी गर्म लेना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आप इस geyser से पानी ले सकते हो सेवेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस तक, मतलब आप पिछहत्तर अस्सी डिग्री सेल्सियस तक इस पानी, इस geyser से पानी ले सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना होगा कि नल का जो फ्लो है जिससे आपने इसको अटैच किया हुआ है उसका फ्लो आपको कम रखना होगा। वो कम रखेंगे तो क्या होगा कि पानी बहुत ज़्यादा गर्म आएगा, लेकिन वो उतना ही टाइम लेगा ज़्यादा, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी ले रहे हो इसलिए पानी बहुत स्लो आ रहा है।
इसलिए क्या होता है कि अगर आपको मीडियम पानी चाहिए, जैसे कि आ, मुझे गर्म पानी चाहिए नहाने के लिए या बर्तन धोने के लिए, तो मैं एक ऐसा टेम्परेचर चाहूँगा कि ऑलरेडी मिक्स होके आए पानी। मतलब कि पहले गर्म ले लो बहुत ज़्यादा, फिर उसके अंदर ठंडा पानी लोगे, फिर उसके बाद क्या होगा कि वो ऑलरेडी मिक्स करना पड़ेगा आपको। तो ऐसा टेम्परेचर सेट करो कि हल्का सा नल को तेज़ करो और क्या पानी को जो पानी आएगा वो ऑलरेडी मिक्स होके आएगा। तो उस कंडीशन में नॉर्मल पर जो पानी आप यूज़ करोगे सर्दियों में, तो वो आपको एक घंटे में, आपको एक घंटे में कम से कम 140 लीटर पानी इस टेम्परेचर में देगा जिस टेम्परेचर में हम आप यूज़ करते हैं। उसमें ना तो ठंडा पानी मिलाने की ज़रूरत रहेगी आपको, ना ही गर्म पानी मिलाने की ज़रूरत रहेगी। तो जो इसकी पानी देने की कैपेसिटी है वो ये है कि फॉर आप 40 से 45 डिग्री सेल्सियस जो पानी लोगे, 40 डिग्री सेल्सियस सर्दियों में जो पानी लोगे वो करीबन एक घंटे में आपको 140 से 50 लीटर पानी आपको एक घंटे में दे देता है। अब बात आती है कि ये कितनी देर में कितना यूनिट consume करता है। तो देखिए मैंने जैसा कि आपको बताया 3000 वाट का है, लेकिन ये कंजप्शन पूरा 3000 वाट नहीं लेता इलेक्ट्रिसिटी का। तो ये जो कंजप्शन लेता है अप्रॉक्स दो किलो वाट के अंदर अंदर रहता है, मतलब पंद्रह सौ से पंद्रह सौ से दो किलो वाट के अंदर अंदर, दो हज़ार वाट के अंदर अंदर रहता है। लेकिन अब बात आती है कि एक घंटे में कितना यूनिट बनाएगा। तो मैं आपको बता दूँ कि 35 से 40 मिनट, मतलब 35 टू 40 मिनट में ये आपको एक यूनिट consume करके देता है। और उस दौरान आप कम करीब कम से कम 20 लीटर की छः बाल्टी आप उसमें निकाल सकते हो, 20 लीटर की, मतलब 60 लीटर पानी आप उतनी देर में आप निकाल लोगे। 60 से 70 लीटर पानी आप आधे घंटे में निकाल लोगे। तो कहने का मतलब यह है कि कंजप्शन जो है वो तीन किलो वाट पूरा नहीं रहता है। ये जो आपको बताया जाता है कि तीन किलो एलिमेंट पूरा तीन किलो वाट का है, लेकिन पूरा कंजप्शन ये नहीं लेता है। और जो भी इस geyser को यूज़ करते हैं तो उनके लिए मैं एक सलाह देना चाहूँगा, जब भी geyser को यूज़ करें तो ज़्यादा हार्ड वाटर ना लें, मतलब ज़्यादा गर्म पानी ना लें कि आप पूरा 75 डिग्री ले रहे हैं फिर उसके ऊपर से पानी मिला रहे हैं। हल्का सा नल को तेज़ खोल के रखें जिससे कि पानी आपको मीडियम मिले, ना तो ज़्यादा गर्म मिले ना ज़्यादा ठंडा मिले, ऑलरेडी मिक्स होके आए वाटर। तो ये चीज़ आपको I hope clear हो चुकी होगी कि ये कितना consume करता है। आपको पर यूनिट आपको पैंसठ लीटर पानी ये देता है। ये ऐसा जो भी यूट्यूब पे आपने देखा होगा वो ऐसा कहते हैं, लेकिन जो पैंसठ लीटर पानी होता है वो ऐसा पानी होता है जिसमें आपको ठंडा पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑलरेडी मिक्स होके आएगा। तो वो पैंसठ लीटर पानी उस हिसाब से बताते हैं। अगर आप पूरा गर्म पानी लेंगे जो कि सेवेंटी फाइव डिग्री होगा तो वो जो है पानी की जो कैपेसिटी होगी वो कम होगी और टाइमिंग ज़्यादा होगी। तो इसलिए एक घंटे में एक यूनिट में सिक्सटी फाइव लीटर। अब जो एक यूनिट रहती है वो हर किसी के यहाँ अलग रहे, किसी के यहाँ सात रुपये है, किसी के यहाँ छः रुपये है, किसी के यहाँ दस रुपये है, किसी किसी शहर में। तो इस तरह से यूनिट का हिसाब होता है। तो आप कैलकुलेशन कर सकते हैं कि एक यूनिट जब आप इसका लोगे तो आपको एक यूनिट में 65 लीटर वाटर जो है आपको ये दे देगा। तो इस तरह से इसका बिजली का कंजम्पशन रहता है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो देखने के लिए thank you so much. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.